लोकसभा चुनाव से पहले देश भर में गुरुवार को पेट्रोल डीजल दो रुपे सस्ता हो गया। इससे पहले आज ही राजस्थान सरकार ने अपने राज्य में डीजल पेट्रोल पर दो प्रतिशत्वेग कम किया था। दस रुपे प्रति लीट कमाई कर रही तेल कमपनिया। दाम कम होने से पहले पेट्रोल डीजल के दाम, प्रमुक शहरों में पेट्रोल डीजल के दाम, दिल्ली, 96.72, 89.62, जैपुर, 108.48, 93.72, मुंबई, 106.31, 94.27, दामाह रुपे प्रति लीट, चन्डीगर, 96.20, 84.26, रायपुर, 102.45, 95.44, भोपाल, 108.65, 93.90, पेट्रोल, डीजल, शेर, पहली चमाही में सयुक्पनेट प्रॉफित 57,091.987 करोर रुपे सरकार तीनों, OMC, Indian Oil, IOC, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन, BPCL, और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन, HPCL में प्रमोटर और मेजोराटी स्टेक होल्डर है, अब तक, 2023-24 की पहली चमाही में तीनों कम्पनियों का सयुक्पनेट प्रॉफित 57,091.987 करोर रुपे रहा है, HPCL ने घोशना की है कि वो 27 जनवरी को अपने तीसरी तिमाही के नतीजे घोशित करेगी, जबकि अन्य दो कम्पनियां उसी समय के आसपास रिजल्ट घोशित कर सकती है, कच्चे तेल के दाम घटने से तेल कम्पनियों का मुनाफ़ा बढ़ा, जुलाई 2022, भारतिय बास्केट के ओसट तेल कीमते गिरनी शुरू हुई और अगस्ट 2022 में 100 डॉलर, 97 डॉलर और 40 सेंट प्रती बैरल से नीचे आ गई, मार्च 2023 तक ये गिरकर 78 डॉलर और 54 सेंट हो गया, और 2023 माइनस 24 के दो महीनों, सितमबर 2023, 93 डॉलर और 54 सेंट और अक्टूबर 2023, 90 डॉलर और 8 सेंट को छोड़ कर ये कभी भी 90 डॉलर से उपर नहीं गया, जिससे OMCS को पहली दो तिमाहियों में अच्छा नेट प्रॉफित कमाने में मदद मिली, सितमबर 2023 के बाद से टेल की कीमते कम हो गई, नवंबर में 83.46 डॉलर प्रती बैरल और डिसमबर 2023 में 77.42 डॉलर, यहां तक की चालू महीनेक जनवरी 2024 में भी 15 दिन का उसत 77.8 डॉलर प्रती बैरल है, डैनिक भासकर, मुख्य रूप से चार बातों पर निर्भर करते हैं पेट्रोल डीजल के दाम, एक, कच्छे तेल की कीमत, दो, रुपे के मुकाबले अमेरिकी डॉलर की कीमत, तीन, चार, केंडर और राज्य सरकारों द्वारा वसूले जाने वाला टैक्स, शेर, देश में फ्यूल की मान, मोधी सरकार ने तेरह बार बढ़ाए और छे बार घटाए एक साइज ड्यूटी, तारीक 17 दिसंबर 2015, 2 जन्वरी 2016, 16 जन्वरी 2016, 31 जन्वरी 2016, पेट्रोल, जोर 21.48 रुपे, डीजल, जोर 3.56 रुपे, जोर 5.11 रुपे, जोर 6.14 रुपे, जोर 8.20 रुपे, जोर 10.26 रुपे, जोर 10.66 रुपे, जोर 19.36 रुपे, जोड 19.73 रुपे, जोड 20.48 रुपे, जोड 11.83, जोड 11.83, जोड 15.83 रुपे, जोड 17.33 रुपे, 21. जन्वरी 2016 2016 जोड 21.48 रूपे जोड 17.33 रुपे 1 अक्टूबर 2017-19.48 रुपे 2 फर्वरी 2018-17.48 रूपे 5 अक्टूबर 2018-15.9 रूपे मैनस 11.83 रुपे 6 जुलाई 2019 जोर 17.98 रुपे जोर 13.83 रुपे 14 मार्च 2020 जोर 22.98 रुपे जोर 18.83 रुपे 6 मई 2020 जोर 32.90 रुपे जोर 31.88 रुपे 3 नवंबर 2021 माइनस 27.90 रुपे 21 मई 2020 जोर 19.90 रुपे 14 मार्च 2024 जोर्कारे पेट्रोल डीजल पर वसूलती है मोटा टैक्स हमारे देश में पेट्रोल डीजल का बेस प्राइज तो अभी 57 रुपे के करीब ही है लेकिन केंद्र और राज्य सरकारे इस पर टैक्स लगा कर इसे 100 रुपे पर पहुँचा देती है इस पर केंद्र सरकार 19.90 रुपे एक साइज ड्यूटी वसूल रही है इसके बाद राज्य सरकारे इस पर अपने हिसाब सेवेट और सेस वसूलती है जिसके बाद इनका दाम बेस प्राइट से दो गुना तक बढ़ जाता है की भासकर पेट्रोल डीजल पर टैक्स का गनित पेट्रोल लीटर क्रूव डीजल लीटर क्रूव बेस प्राइज 57.07 57.85 भारा 0.12.20 0.22 एक साइज ड्यूटी 19.9 शून्य 15.8 शून्य डील कमीशन 3.8 चार 2.6 वेट 15.7 एक 13.1 एक कुल की कीमत 96.72 89.62 नोट ये आंकरे 17 जन्वरी 2024 को दिल्ली में पेट्रोल डीजल की कीमत के हिसाब से हैं शेर भारत में कैसे टै होती है पेट्रोल डीजल की कीमतें जून 2010 तक सरकार पेट्रोल की कीमत निर्धारिक करती थी और हर 15 दिन में इसे बदला जाता था 26 जून 2010 के बाद सरकार ने पेट्रोल की कीमतों का निर्धारन ओयल कमपनियों के ऊपर छोड़ दिया इसी तरह अक्टूबर 2014 तक डीजल की कीमत भी सरकार निर्धारित करती थी 19 अक्टूबर 2014 से सरकार ने ये काम भी औरल कमपनियों को सौप दिया अभी औरल कमपनिया अंतराष्ट्रिय मार्कित में कच्चे तेल की कीमत एक्सचेंज रेट टैक्स पेट्रोल डीजल के टास्पोर्टेशन TT, कीमत, Exchange Rate, Tax, Petrol Diesel के Transportation का खर्च और बाकी कई चीजों को ध्यान में रखते हुई रोजाना Petrol Diesel की कीमत निर्धारिक करती है Danic, कैसे पहुँचता है Petrol Diesel Import, विदेश से कच्चा तेल खरीदा जाता है Do Refinery, कच्चे तेल से Petrol Diesel अलग-अलग होता है शून्य, कमपनिया, ये अपना Profit बनाती है और Petrol पहुचाती है खरीदार, केंद्र और राज्य सरकार का Tax मिला कर खरीदता है मौसम विभाग ने जारी किया Yellow Alert, बारिश के साथ वजरपात और तेज हवाओं की चितावनी रांची, बर्ती गर्मी के बीच मौसम विज्ञान केंद्र ने आने वाले दिनों में बारिश की जानकारी दी है केंद्र ने 16 से 18 मार्च के लिए Yellow Alert जारी किया है इस दौरान राज्य के दक्षनी और मध्य हिस्से में बारिश की जानकारी दी है केंद्र की माने तो इस दौरान राज्य के इन हिस्सों में मध्यम दर्जे की बारिश की साथ वज्रपात और तेज हवाएं चलेंगी ऐसे में लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है केंद्र की माने तो आने वाले दो दिनों तक अधिक्तम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है इसके बाद तापमान में पांच डिग्री तक की गिरावत हो सकती है केंद्र के अनुसार राज्य में 20 मार्च तक बारिश होगी जिसका छिटपुट असर राज्य भर में देखी जाएगी हाला कि 15 मार्च को आस्मान साफ रहेगा दक्षनी हिस्से में आन्शिक बादल का असर देखा जाएगा इस दौरान राज्य का ओसतन अधिक्तम तापमान 30 डिग्री तक और ओसतन न्यूंतम तापमान 18 डिग्री तक रहने की जानकारी दी गई है इसे भी पड़े तेजी से बढ़ रहा तापमान गर्मी के साथ ही 16 से बारिश के आसार लोगों को मिलेगी रहत जानकारी हो की पिछले दो दिनों के दौरान राज्य के तापमान में व्रिद्धी दर्च की गई है जो तीन डिग्री तक की रही ऐसे में लोगों को गर्मी का एहसास हो रहा है आने वाले दिनों में होने वाली बारिश से लोगों को राहत मिलेगी एक बार फिर जार्खन में बदला मौसम का मिजाज शुरू हुई रह रह कर जार्खन के मूर में लगातार बदलाव देखने को मिल रहा है पिछले कुछ दिनों से गर्मी का एहसास हो रहा था मगर तेरह तारीक को फिर मौसम ने मूर बदलने का संकेट दिया वेदर अपडेट, रह रह कर जार्खन के मूड में लगातार बदलाव देखने को मिल रहा है पिछले कुछ दिनों से गर्मी का एहसास हो रहा था, मगर तेरल तारीक को फिर मौसम ने मूड बदलने का संकेत दिया राजधानी रांची समेत अन्य जगहों पर आज बादल छाय हुए हैं, कई जगल छिटपुट बारिष्ट स्पराड़क रेन भी हुई है 16-18 मार्च तक ही सिलसिला जारी रहेगा मौसम विभाग वेदर डिपार्टमिंट की माने तो, मौसम में बदलाव के बाद अधिक्तम तापमान में 4-5 डिग्री तक की गिरावत दर्ज हो सकती है दिन में दोपहर के दोरान बढ़ रही गर्मी से राहत मिलेगी मौसम वेग्यानिक अभिशेक आनंद के अनुसार, राजय में यह मौसम बदलाव एक नए पश्चिमी विक्षोब के कारण हो रहा है यह विक्षोब 12 मार्च को देश के उत्तर पश्चिमी भाग में दस्तक दे चुका है रांची पुलिस ने एड अफसरों को भेजा समन 21 मार्च को थाने में पेश होने के लिए कहा अपर और सहायक निदेशक है आरोपी जारखंड हाइकोर्ट की रोग के बावजूद रांची पुलिस ने प्रवर्तन निदेशाले एड के अफसरों को समन भेजा है समन में एड के अपर निदेशक और सहायक निदेशक सहितन्य अग्यात लोगों पर आरोप लगाए है सभी को 21 मार्च को सुबह 11 बजे हाजर होने को कहा है इसके पहले पश्चिम बंगाल में एड अफसरों पर फो हुई थी उन्हें थाने बुलाया गया था अब बुजुर्गों को भी मिलेगी 5000 रुपे की पैंशन इस तरीके से करना होगा उनका आवेदन जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि इनसान का सबसे एहम समय होता है उसका रेक्वायर्मेंट क्योंकि ऐसे में लोगों का इंकम सोस भी नहीं होता है तो ऐसे में यदि आपके पास कोई पैंशन स्कीम है और उसका नाम ले रहे हैं तो आपको बुड़ापे तक किसी भी तरह की समस्या नहीं आती है ऐसे में इस तरह से बुजुर्गों के लिए सरकार के द्वारा एक स्कीम चलाई जा रही है इसका नाम है अटल पैंशन योजना दरसल इस तरह की स्कीम में किसी भी इंसान यदी छोटा भी कंट्रिब्यूशन करता है तो वह सबसे लंबे समय तक एक अच्छी अमाउंट में इंकम प्राप्त कर सकता है यदी कोई भी शक्स इसमें इन्वेस्ट करता है तो उसे पांच हजार रुपे तक की पैंशन मिलती के लिए KYC के अनुरूप सेविंग या पोस्ट ऑफिस में खाता खुलवाना पड़ेगा साथ ही आपको इस स्कीम के बारे में ये भी पता होना चाहिए कि अक्टूबर 2022 से सरकार ने इस स्कीम के लिए हैवी नियम बनाया है कि यदी आप किसी भी तरह के टैक्स पर है तो आ आपको लाब नहीं मिलेगा इसे भी पड़े वोटर लिस्ट में नाम जोड़ना हुआ अब और भी आसान जाने क्या है पूरी जानकारी कितने रुपे तक करना होता है अनुदान अटल पैंशन योजना की मन्थली पैंशन आपके द्वारा किये गए इन्वेस्टमेंट के उपर डिपैंड करती है यदि आप हर महीने एक हजार रुपे से लेकर पांच हजार रुपे प्रती माह की पैंशन की अपेक्षा रखते हैं तो आपको उसी हिसाब से इन्वेस्टमेंट को भी करना होगा आपको इस योजना की तहत काम से कम एक हजार रुपे लगभग पा पैंशन योजना के तहट अपना खाता खुलवा देते हैं और यदि आप चाहते हैं कि आपको एक हजार रुपे प्रती माह गारंटी पैंशन मिलने लगे तो उसके लिए आपको हर महीने 40 रुपे का कॉंट्रिब्यूशन करना होगा और इसके साथ साथ यदि आप चाहते ह हैं कि आपको 5000 रुपे की पैंशन मिलने लगे तो आपको हर महीने 210 रुपे का कॉंट्रिब्यूशन करना होगा इसके बाद ही आपको साथ साल के बाद 5000 रुपे तक की पैंशन प्रतिमा मिलने लगेगी आप पैंशन धरकों की बधेगी पैंशन पैंशन का भेदभाव भूमिका निभाते हैं। फिर भी पेंशन प्रनाली में एक चिंताजन का समानता मौझूद है, जो 2006 से पहले सेवा निवरित हुए लोगों पर गलक प्रभाव डाल रही है। ऐसे में पेंशन का भेदभाव ततकाल प्रभाव से खत्म करने की आवश्यक्ता है। एक सभी की पेंशन हो एक समान, खत्मों पेंशन का भेदभाव, दो चठवे वेतनायोग की सिफारिश में विसंगती, तीन पेंशन को लेकर विसंगती, फोर 2006 के पहले रिटायर पेंशन धारकों की पेंशन ततकाल बढ़ाए, पांच पेंशन भोगियों के लिए एक समान अधिकारों की गारंटी देता है, सम्विधान के अनुच्छे 14 के तहट सभी को समानता का अधिकार दिया गया है, ये जीवन के हरक्षेत्र में फैला हुआ है, जिसमें पेंशन योजनाओं जैसी सरकारी नीतिया भी शामिल है, ऐसे में सभी की पेंशन एक समान होनी चठवे वेतनायोग की सिफारिश में विसंगती, आपको बतादू की कार्मिक और पैंशन विभाग डॉक और पी डवल्यू ने चठवे केंद्रिय वेतनायोग CPC के तहट दो अलग-अलग फॉर्मूली लागू किये हैं, एक 2006 से पहले के लिए और दूसरा 2006 के बाद के रि विसंगती, भारक पेंशन वोगी समाज ने कहा कि यह विसंगती समानता के सिध्धान्त और सुप्रीम कोर्ट द्वारा डियस नकारा के मामले में दिये गए फैसले का घोरुल लंगन हैं, ऐसे व्यक्ति जिन्होंने समर्पन के साथ देश की सेवा कीवे उचित व्यवहार क मनमारे कट ओफ तारीक के आधार पर पेंशन वित्रित करना न केवल भेद भावपूर्ण है, बलकी सिस्टम की निश्पक्षता में विश्वास को भी कम करता है। तुलना में कम पेंशन मिलने से उनकी उपर और भी दबाव बढ़ गया है। ये भेद भावपूर्ण न न न केवल पेंशन धारकों को बलकी उनके परिवारों को भी प्रभावित करता है। इसलिए भारत पेंशनर समाज इस भेद भावपूर्ण प्रथा के खिलाफ सही द्धान से आवाज उठाता है इसमें ततकाल सुधार की मान करता है पैंशन भूगियों के लिए एक समान फॉर्मूला हो लागू डियो पी और पी डवल्यू को इस भेदभावपूर्ण नीती को खत्म करने के लिए त्वरित कारवाई करनी चाहिए छथी सीपीसी की सिफारि पैंशों के आधार पर सभी पैंशन भूगियों के लिए एक समान फॉर्मूला लागू करना चाहिए चाहे वे 2006 के बाद रिटायर हुए हो या 2006 के पहले सभी की पैंशन समान होनी चाहिए पैंशन के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए ये भी पड़े 18 महीने का एरियर मि सभी कार करने और सभी के लिए एक समान पैंशन प्रनाली सुनिश्चित करने की मान करते हैं भारक पैंशन भोगी समाज के मान की प्रती डाउनलोड करें 30 जून 31 दिसंबर को सेवानिवृत कर्मचारियों को मिलेगा वन नोशनल इंक्रिमेंट का लाग आ गया बड़ा फैस पैंशन का भेदभाग हुवा खत्म आ गई बड़ी खुशखबरी पैंशन धरक होगे माल माल बी एमसी कर्मचारियों को दिवाली बोनस का तोफ़ा 46 प्रतिशत महंगाई भत्ता भी मिलेगा चार महिनों का अर्रेय आएगा खाते में केंड सरकार के पैंशन भोगियों पा महाराश्ट्रा की शिंदे सरकार ने दिया शांदार तोफ़ा पैंशन महागाई भत्ते पर के पांच बड़े अलान कर्मचारी व पैंशन धरक माला माल दिनाग की जन्वरी 2016 से लागू संशोधित वेतन संरचना के अनुसार पैंशन बेचने कॉम्यूटेशन पर फिर से अब पैंशन धरकों की बधेगी पैंशन, पैंशन का भेदभाव हुवा खत्म, आ गई बड़ी खुश खबरी। पैंशन साद ने मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कहा कि मेरे बैडरूम में एडी की टीम भुश गई। इडी अपने साथ लेकर गई है। भाजपा की तरफ से लगातार मुझे हजारी बाग लोग सभा सीट से चुनाव लड़ने का ओफर दिया जा रहा था जिससे मैंने इंकार कर दिया। आर एसस के लोग घंटों घर पर बैठे रहते थे, मुझे चत्रा से भी बीजेपी से लड़ने का ओफर दिया गया था। मुझे पर बीजेपी के ओर से चुनाव लड़ने के लिए दबाव डाला जा रहा था जिसे मैंने मना कर दिया था। सरकार ने ग्राम पंचायत के सुद्रिली करन योजना के तहट एक कदम और बढ़ा दिया है। अब राज्य के 17,385 स्वयम सेवक अब पंचायत सहायक कहलाएंगे। इन्हें पंचायत के विकास कार्यों में भागीदार बनाने के लिए सरकार 2500 रुके काम के बदले प्रोटसाहन सम्मान राशी देगी। इन्हें किसी तरह का मांदेय नहीं दिया जाएगा। इनकी रिटायर्मेंट आयू सीमा भी तैकी गई है। एक-एक साल विस्तार करने के बाद अधिक्तम 60 वर्ष तक इनसे काम लिया जा सकता है। हाला कि इसके पूर्व भी इन्हें हटाया जा सकता है। इस आशे का निर्नय मंत्र परिशद ने लिया है। जिसके बाद पंचायती राज विभाग प्रोटसाहन राशी भुपतान की कारवाई कर रहा है। राज्य के 4,345 पंचायतों में कारियरत 17,380 पंचायत सहायकों को 2,500 रुपे प्रोटसाहन राशी देने में मासिक व्याई 4,34,50,000 रुपे वसालान बावन दशमलव 1,4 करोर रुपे खर्चाएगा। प्रोटसाहन राशी का भुपतान इसी वित्तियव वर्ष 2023-24 से होगा। इसके लिए सरकार ने 8,96 करोर का प्रावधान भी कर दिया है। बता दें कि पंचायक में पूर से कार्यरक पंचायत स्वयम सेवकों से प्रस्तावित हेल्ग डेस्क में पंचायत सहायक अधिक्तम 4 की संख्या में कार्य लिया जा रहा है। प्रारंग में एक वर्ष की सेवा होगा मासिक कार्य का मुई याकन। ग्राम पंचायती ग्राम सभा का अनुमोधन लेने के बाद पंचायत स्वयम सेवकों से एक वर्ष के लिए पंचायत सहायक के रूप में कार्य ले सकेंगी. उनके वार्षिक कार्यों का मुई याकन प्रतिवेदन ग्राम सभा के समक्ष रखा जा सकेगा. ग्राम सभा की अनु के आधार पर जिला पंचायती राजपदादिकारी कार्य मुक्त करने में सक्षम होंगे जिला पंचायती राजपदादिकारी के आदेश के विरुध निदेशक पंचायती राज यहांवे अपील एक माह के भीतर कर सकेंगे यह होंगे पंचायत सहायक के मुख्य काम पंचायक दिजिटी करन सहित अन्य कार्य में सरकारी विभागों के बीच पंचायत स्तर पर समन्वय ख्षमता विकास कार्यक्रम में सहयोग करेंगे। 834 केंद्र बनाए गए सिविल सेवा एडमित कार्ड डाउनलोड होने में आ रही तक्नीकी समस्या को लेकर बुधवार को कुछ अभ्यर्थियों ने जेपीसी कार्याले की समक्ष प्रदर्शन किया जार्खन लोग सेवा आयोग जेपीसी द्वारा ग्यारहवी, बारवी व तेरहवी सिविल सेवा पिटीक प्रारम्विक परीक्षा 17 मार्च 2024 को होगी साड़े तीन लाग से अधेक अभ्यर्थियों के लिए सभी 24 जिलों में 834 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं 17 मार्च को परीक्षा दो पालियों में होगी पहली पाली की परीक्षा सुबह 10 बजे से दिन के 12 बजे तक और दूसरी पाली की परीक्षा दो पहर 2 बजे से शाम 4 बजे तक होगी पहली पाली में सामान्य अध्यायन प्रथम पत्र तथा द्वितिय पाली में सामान्य अध्यायन द्वितिय पत्र की परीक्षा होगी परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट से अपना एड्मित कार डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार डाउनलोड होने में परेशानी होने पर अभ्यर्थी आयोग के हेल प्लाइन नंबर 9 अरब 43,13,1419, 9 अरब 43,13,1636, 95,66,22,450 पर 16 मार्च तक कार्य दिवस्ट दिन के 11 बजे से शाम 5 बजे तक संपर्ट कर सकते हैं आयोग द्वारा परीक्षा की लगभग तैयारी पूरी कर ली गई है परीक्षा तिथी बढ़ाने की मान्ग आज सुके केंद्रिय संगतन सचे वैसली ने राजयपाल मुख्यमंत्री वजेपीसी अध्यक्ष को ग्यापन सौप कर सिविल सेवा परीक्षा की तिथी बढ़ाने है जबकि कम से कम 45 दिन का समय देना चाहिए कार्याले की समक्ष प्रदर्शन इधर सिविल सेवा एड्मिट कार्ड डाउनलोड होने में आ रही तक्नीकी समस्या को लेकर बुधवार को कुछ अभ्यर्थियों ने जेपीसी कार्याले की समक्ष प्रदर्शन किया प्रदर्श का Admit Card डाउंलोड नहीं हो रहा है